मित्रों और बताओ फिर सब बढ़िया है ना, क्या हाल चाल? अरे यार आप हमेशा ना हंसते रहा करो। सबसे पहले यार इस ताऊ की तरफ देखो। अबे तो तुम्हें उठा कर ले जाए काले कच्छे वाले, तुम्हारे कच्छे में घुस जाए छिपकली। ये सब करने से पहले तू टपक क्यों नहीं गया? तुम्हारा ऊपर का चक क्यों नहीं कट गया? अबे ताऊ थोड़े दिन जी ले जिंदगी, दिवाली में मैं तुम्हारे लिए एक रॉकेट लाऊंगा मार्केट में से, तुम्हारी धोती के नीचे लगाऊंगा और जला दूंगा और सीधा ही ठा खत्म।
खत्म, बाय बाय, टाटा।
और इस आंटी को मैं क्या बोलूं, अरे अरे आंटी सेम टू you. यहाँ पर देखो दोस्तों, ये मुन्ना और मुन्नी शादी कर रहे थे, लेकिन इनका रंग सांवला था। इन्होंने कहा कि चलो एक दूसरे को सफ़ेद किया जाए। जयमाला में देखो यार फैल फ, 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 फेयरन लवली की मालाएं डाल रही हैं ताकि ये दोनों फेयरन लवली लगा सकें और गोरे गोरे हो जाएं शादी के बाद। है ना, है ना यार, बहुत ही चालाक है, बहुत ही चालाक है दूल्हा और दुल्हन। एक दूसरे को ऐसी माला डाली है जो कि एक दूसरे के काम भी आए। यहाँ पर देखो दोस्तों चिड़िया का घोंसला, चिड़िया ने बहुत ही बढ़िया चीज़ देखकर घोंसला बनाया है, यानी कि यहाँ पर लाइटें लगा रखी थी, तभी चिड़िया ने दिमाग चलाया और एक लाइट के ऊपर अपना घोंसला बना डाला ताकि ये चिड़िया फ्री में लाइट का लुत्फ उठा सके। और देखो देखो उठा भी रही है बिना किसी इलेक्ट्रिक मीटर के, बिल्कुल मौज ले रही है चिड़िया, घर में उजाला कर रखा है उजाला। यहाँ पर देखो, अरे अरे अंकल, मैं अपने मोहल्ले के कुत्तों को दस रुपये का पार्ले जी का बिस्कुट खिलाऊंगा और तुम्हारे नाम की सुपारी दे दूंगा और तुम्हारे कच्चे फड़वा दूंगा तुम दोनों के। ये क्या क्या कर रहे हो, कैसी वीडियो बना रहे हो और हम लोगों को जला रहे हो? अबे एक नंबर के पापी लोगों, तुम्हारी रूह नहीं कांपी ऐसी वीडियो बनाने से पहले? और भैया भैया तुम्हारा नुन्नू नहीं कांपा? <laughs> यार बिल्कुल भी नहीं डरते, सिंगल लोगों को जलाने का कोई भी मौका नहीं छोड़ते। इन लोगों का एक ही मकसद है कि सभी सिंगल लोगों को टपका दिया जाए, लेकिन मुन्ना मुन्नी तुम्हारा ये मकसद कभी भी पूरा नहीं हो सकता। इससे पहले कि तुम लोग सिंगल लोगों को टपकाओ, सिंगल लोग एक साथ मिलकर बिल्कुल तुम्हें टपका देंगे। यारो अगर आपको डेली शाम चार बजे नई वीडियो देखनी है तो फॉलो कर लो सब्सक्राइब बटन को, उखाड़ फेंको। बढ़ते हैं आगे। मित्रों आजकल के नए जमाने के दूल्हा और दुल्हन से बिल्कुल भी वेट नहीं होती। देखो देखो यार, आए दिन कोई ना कोई भाग भाग कर फेरे ले ही लेता है। इन दूल्हा और दुल्हन को भी बहुत ही जल्दी है, देखो कैसे भाग रहे हैं, दे दना दन। बोलते हैं कि जल्दी जल्दी से मंत्र पढ़ो पंडित जी और जल्दी से हम लोग शादी कर लें। और देखो भाग भाग के फेरे ले रहे हैं। अरे मुन्ना मुन्नी इतनी भी क्या जल्दी है, थोड़ा सा बढ़िया तरीके से शादी करो, लेकिन नहीं, काफ़ी जल्दी है इन दोनों को। खैर दोस्तों यहाँ पर देखो इस अंकल जी की तरफ आप लोग बोल रहे होंगे कि पता नहीं किसको खींच रहा है, लेकिन दोस्तों ये अंकल बहुत ही किस्मत वाला है। इसकी शक्ल देखो और देखो देखो बिल्कुल सुशीली मुन्नी को लेकर चला हुआ है। कुल मिलाकर बात यह है कि इस अंकल ने इस मुन्नी से शादी कर ली है शादी। और देखो बड़े बुजुर्गों के पैर छू रही है। अबे मुन्नी आखिर कौन सी मजबूरी थी? यार मजबूरी नहीं लगता है कि अंकल जी की सरकारी नौकरी थी, है ना, है ना अंकल जी? बहुत ही ज़मीन और जायदाद थी अंकल जी के पास है, जिसके बाद मुन्नी भागी भागी पापा की परी की तरह उड़ती उड़ती आ गई अंकल जी के पास और लिपट गई अंकल जी के साथ और कर ली शादी। अरे दोस्तों, आप हंसते रहा करो, ये लोग तो हमें जलाते रहेंगे, मैं आपको हंसाता रहूँगा। फॉलो कर लो यार सब्सक्राइब बटन को, उखाड़ फेंको हर रोज शाम चार बजे नई वीडियो देखने के लिए।